नमस्कार मित्रों मैं आप सभी का दोस्त मित्र युवा साथी सर्वेश कुमार मौर्या राष्टी अध्यक्ष बिश्च मौर्य परिश्द आज एक बहुत ही महत्पूर्ण जानकारी आप से साजा करने जा रहा हूँ और एक आती महत्पूर्ण बिशापे मैं चर्चा भी करूँगा तो आप लोग ज़्यादस ज़्यादा संख्या में जुड़ जाएं और जिन लोगों ने मौरया एक सासक परिया और यूटूब चैनल को सस्क्राइब कर लिया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद वह जिन बटन दबाके और बेल आइकन जरूर आउन करें ताकि जैसे ही हम नया अताजा अपडेट्स करें अर्थात न्यू वीडियो लांचिंग करें जारी करें तो उसका नोटिफिकेशन अर्थात उसकी सूचना आपको सबसे पहले मिल सके तो यह मैं असोक अस्तंबसे संबंदि अर्थात मौरिशामराजी के बारे में ही कहूंगा जिसको अराजक तत्यों द्वारा मिटाने का हर समोप्रियास किया गया पर उन्तु मिटा आया जा नहीं सका मैं बिहार राजी की बात करूंगा बिहार राजी के पूर्डिया जिले की बात करूंगा आज तो आप लोग ध एक आपके स्क्रीन पर दिख रहा है आप उसमें ध्यान से देखिए उसी पर मैं बता रहा हूँ इस प्रस्तर अस्तंब का पहला नोटिस फ्रांसिस बुकानन ने एन एकाउंट आफ दी डिस्टिक आफ पूरिया अठारसो नौ से दस के बीच मिलिया था पूरिया के एक कलेक्टर ने 1880 में इसकी जड़ तक जाने की कोशिस की बताया कि अस्तंब 65 डिगरी पर जुका हुआ है 65 डिगरी पर अस्तंब जुका हुआ है फिर 1890 में पूरातत्त वेत्ता वाडेल ने इसकी पूरी जहाच की लिखा कि इसकी लंबाई 19 फिट 11 इंच है जिसमें 7.5 फिट जमीन के उपर है वाडेल ने आगे भी बताया कि इसकी परिधी 3 फिट है पत्थर हल्का लाल ग्रे नाइट है और जड़ तक इस पर कोई अभिलेक नहीं है वाडेल ने प्रस्तर अस्तम्ब के खुदाई के बाद एक स्केच जारी की जो कि आप अपने स्क्रीन पे तस्वीर नंबर 2 में देख सकते हैं अस्तम्ब के उपरी भाग में गोलाकार छेद है छेद में संभावत है अस्तम्ब का सिर्श भाग लगा होगा जिस पर कोई मूर्ती बनी होगी वाडेल को लोगों ने बताया मतलब जो अस्थानी लोग हैं उन्होंने बताया वाडेल को लोगों ने बताया कि परंपरा से हम सुनते आये हैं कि अस्तंब के उपर सिंग की मूर्ती बनी थी कई सो साल पहले उसे हटा दिया गया अब कहां है कोई नहीं जानता सबसे पहले ASI ने इंडियन आर्कियोलोजी 1957-58 ए रिव्यू में AC बनर्जी के हवाले से लिखा कि यह असोक अस्तंब से मिलता जुलता है इस अस्तंब की सामगई परिधी और पालिस असोक अस्तंब की है तथा वर्तमान में जो अस्तंब मौजूद है वह असोक अस्तंब का उपरी हिस्सा है इतिहासकार उपेंदर ठाकुर ने अपनी पुष्टक History of मिथिला में इसे मौरिकालीन अस्तंब बताये हैं फिलाल इसे प्रहलाद अस्तंब बताया जाता है और कहा जाता है कि इसी खंबे को फाल कर नर्सिंग अवतार ने प्रहलाद की जान बचाए थी नर्सिंग अवतार का कोई साक्ष तो नहीं मिलता है लेकिन नर्सिंग में छुपा हुआ सिंग इसारा करता है कि कभी इस पर सिंग की मूर्ती हुई थी जो अस्तंब की निसानी है इतनों आप लोग ध्यान से देखिएगा और अपनी प्रतिकिरिया कमेंट बॉक्स में दीजिएगा हम किसी धर्म या किसी समुदाय का बिरोध नहीं कर रहे हैं जो सच्चाई यह वही कह रहे हैं क्योंकि यहाँ पर कई कपोल कल्पित कहानिया गढ़ी जाती है जो पुरान आप लोग किसी की धर्म सम्पृताय को ठेस नहीं पहुचाना चाते ना यहीं मारा ऐसा कोई उध्यास किया जाएगा खासकर मौरे वंच के इतियास कार भारती संस्कृति को दबाने का प्रयास किया जाएगा तो समझ लो बिश्र मौरे पर से संस्थान कभी चुप नहीं ब इसे आप जरूर बताएं ताकि भारत के इतिहास सम्मंदित आपसे हमें हर जानकारी साजा कर सकूँ और आपको सच्चाई से रूबरू करा सकूँ तो मिलते हैं फिर किसी ऐसे दवे हुए इतिहास के साथ जो कई अराजक तत्तों ने दबा दिया है तब तक आप सभी लोग हंसते रहें मुस्कुराते रहें अपने बड़े बुजरुगों का सम्मान कीजिए अपने परिवार के मुखिया के साने दिमें रहना सेखिए मुखिया के सानिद में रहेंगे तो जादा नहीं बहुत जादा बहतर होगा तब हर जगह आप विजय प्राप्त करेंगे और अपने आज पास साफ सफाई रखिए और बच्चों से प्रेम कीजिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वेडियो में तब तक के लिए सत्त में हो जाएंगे